Hello all, welcome back to my YouTube channel. So हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Mphasis onboarding update के रिगार्डिंग यार। सो देखिए, ज्वाइनिंग अभी एम्फेसिस वालों की इलेवन, ट्वेल्थ एंड थर्टीन, ये तीन दिन आप सबकी ऑनबोर्डिंग होने वाली कुछ लोगों की। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट you know details है इस वीडियो में पूरा, और क्या-क्या चीज़ें रिक्वायर्ड है उन सब के लिए वो चीज़ें, और प्लस देखेंगे कि क्या सिनेरियो बैठ रहा है अभी के लिए, ठीक है। सो यार देखिए, अभी एम्फेसिस की तरफ से एक ईमेल आया है, मतलब ऑनबोर्डिंग के रिगार्डिंग और ट्रेनिंग के रिगार्डिंग स्पेशली। सो ये ट्रेनिंग के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम क्या चाहिए, हार्डवेयर क्या, कनेक्टिविटी कैसी होनी चाहिए, और इसके बाद क्या आपको वाईफाई उनके तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा कि नहीं, पैसे मतलब in the sense like reimbursement, और इसके बाद क्या वो लोग लैपटॉप प्रोवाइड करेंगे आपको। सो ये सारी डिटेल्स आप सबको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। सो प्लीज़ लाइक करते जाइए, क्योंकि यार लाइक बहुत कम आ रहा है वीडियोस पे। सो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि ऑफिस आवर्स के बाद यार थोड़ा वीडियोस बनाना टफ होता है, क्योंकि मॉर्निंग में फिर बिजनेस, अपना फैमिली बिजनेस है, तो उसकी वजह से काफ़ी टाइट शेड्यूल रहता है। फिर भी आप सबके लिए मैं वीडियोस ज़रूर लाता हूँ। सो देखिए यार, अभी एम्फेसिस की तरफ से मेल आया है, तो उन सो जितने लोग हैं, कल देखो ऑनबोर्डिंग होने वाली है ग्यारह को, फिर इसके बाद बारह को, फिर तेरह को। सो इतने जो तीन बैच के लोग होंगे, तो मेरे हिसाब से एक बैच उसमें से निकल के आएगा। सो वो बैच की ट्रेनिंग पाँच दिनों में लगभग स्टार्ट हो जाएगी। तो मैं मान के चल रहा हूँ कि थर्सडे तक तो ऑलरेडी तेरह को थर्सडे होगा। सो ये मान के चलिए कि तब तक तो इनको, इनकी अनबोर्डिंग ही होगी। तो फ्राइडे और मैं मान के चल रहा हूँ कि मंडे से इनकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी एक बैच बना के, ठीक है। अब इधर देख लीजिए क्या-क्या चीज़ें हैं। देखिए पहली बात तो ये है, listed below are the minimum requirement for your virtual online training. So देखिए ट्रेनिंग जो होगी ऑनलाइन होगी, वर्चुअल होगी। Please plan and update if required to avoid missing out on training. So अगर आप लोग के पास ये रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, नहीं तो हो सकता है कि आपकी अपॉर्चुनिटी मिस हो, जो ये चीज़ें नीचे दी गई। तो मैं सीधा इस पर ही आता हूँ आप सबके लिए। सो, देख लेता हूँ मैं ट्रेनिंग का पीरियड क्या है। Alternative you have look forward option to rent a desktop laptop which mean they below required for a period of three months. So यार आप सबकी ट्रेनिंग तीन महीने में होगी। बहुत ही मतलब एक स्क्रीनशॉट मिला है, बहुत ही विजिबिलिटी इसकी ख़राब है, फिर भी मैं ट्राई कर रहा हूँ आप सबके लिए। सो, मैंने ऑलरेडी आप सबको बताया पहले ही मेरे एक चैनल पे वीडियो पढ़ा है कि मतलब कि Mphasis during training after training कितनी सैलरी मिलती, तो उसमें मैंने मेंशन किया है कि थ्री टू फोर मंथ्स की ट्रेनिंग होती है एम्फेसिस वालों की। अब यहाँ पे क्लियर हो चुका है कि तीन महीने की अब ट्रेनिंग होगी, एक चीज़ ये हो गया इसमें, ठीक है।
और इसके बाद इधर देख लीजिए ऑपरेटिंग सिस्टम। सो देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम आपके पास सेवन एट एंड टेन कोई सा भी हो जो कि लेटेस्ट अपडेटेड होना चाहिए। और इसके बाद any compatible operating system Mac का भी रहेगा तो भी चलेगा, मैक किसके पास है अभी विंडोज़ का ही यूज़ करेंगे सब लोग। सो सेवन एट एंड टेन ये ऑपरेटिंग सिस्टम रिक्वायर्ड होंगे आप सबके लिए। फिर इसके बाद हार्डवेयर में आपको 1.8 गीगा हर्ट्ज या फास्टर, ये क्वाड कोर यार बेटर रिकमेंडेड, मतलब कोई सा भी हो यार, कोई ज़रूरी नहीं है जो हो इनके पास, इनको तो कुछ भी बोल देंगे, देना तो है नहीं laptop. So eight G B RAM होना चाहिए और इसके बाद hard disk space ten G B के करीब आपका फ्री होना चाहिए, ये चीज़ें हैं। फिर हेडसेट आपके पास होना चाहिए, एयरफोन, माइक्रोफोन जिसमें होना चाहिए। तो सही यार, आप लोग आपके पास हेडफोन मोबाइल वाला होगा वो भी चल जाएगा, बहुत ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है मेरे हिसाब से, क्योंकि अगर ट्रेनिंग के लिए अगर आपके पास कोई फ्रेंड हो या किसी से अरेंज कर, कर सकते हो घर के बगल में, या डेस्कटॉप हो किसी का, किसी तरीके से तीन महीने के लिए जुगाड़ कर लीजिए। और यहाँ पे कनेक्टिविटी इंटरनेट के लिए मैं आप सबको बता दूँ कि इन, ये बोल रहे हैं कि मतलब एक बैंडविड्थ चाहिए, कनेक्शन अच्छा, तो लगभग नौ से दस घंटे का ट्रेनिंग होगा और इसके बाद ऑडियो और स्क्रीन शेयरिंग हो सकती है वीडियो एक्सचेंज के लिए, ठीक है। और good plan with sufficient data plan typically three to four, three to five G B, मतलब per day three to five G B लग सकता है, ठीक है। बोलेंगे tethering from mobile phone is not advisable due to the frequency interruption. So देखिए ये बोल रहा है कि यार कि जो मोबाइल का हॉट स्पॉट होता है उससे कनेक्ट वो एडवाइस नहीं करेंगे, बट मैं यार मोस्टली अभी तक मैं आप सबको बता दूं, मैंने tcs में भी थ्री पॉइंट सेवन ईयर्स काम किया, उधर पे भी अपना मोबाइल का ही डेटा यूज़ करता था, और अभी भी पर्सनली जब मैं यूट्यूब का वीडियो बनाऊँ चाहे मैं ऑफिस का काम करूँ, मैं अपने मोबाइल हॉट स्पॉट से ही कर लेता हूँ काम, मैं उतना ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करता। तो मैं यही बोलूँगा कि, कि स्टार्टिंग में आप लोग ना डेटा प्लान के लिए मत जाइएगा किसी, मैं बोलूँगा यही है, ब्रॉडबैंड वगैरह के लिए पैसे मत खर्च करिए अगर आपके पास में या घर में नहीं है तो एक बार ट्राई करिए मोबाइल से कनेक्ट करके, अगर चीज़ें चल रही है एक दो दिन चल जाती है तब तो सही है, अदरवाइज़ आप लोग कर सकते हो। या आप सबके पास पैसे मतलब हो, मतलब कंडीशन ठीक है, फैमिली कंडीशन और ये सारी चीज़ें आपका सही है आपके फेवरेबल में, तो आप ले सकते हैं ब्रॉडबैंड कनेक्शन भी, वैसा कोई इशू नहीं है। अगर ना हो तो आप लोग काम चला सकते हैं, अगर चल सकता है तो, मतलब इंटरनेट स्पीड ठीक ठाक होनी चाहिए, बस आपकी चल जाए काम मेरे हिसाब से। और एक बार, एक बार आप लोग देख लीजिए, ठीक है। और इसमें इन्होंने इधर पे मेंशन किया है, मैं थोड़ा पढ़ता हूँ। Upon completing your onboarding formalities detailed regarding your official email ID, training plan, next course of action, मतलब कि वो लोग शेयर करेंगे डिटेल्स, ये सब जो भी है आगे। सो, इन्होंने नोट में क्या मेंशन किया है मैं आप सबको बता दूं। The company will not provide you a desktop laptop during the training period, you will be needing your You will need to use your personal computer, desktop, laptop to attending the training. मतलब ट्रेनिंग टाइम पे कोई भी जो भी फैसिलिटी होती है वो नहीं प्रोवाइड करी जाएगी इनकी तरफ से। वही इंटरनेट के चार्जेस आप रियम्बर्समेंट नहीं कर सकते। You internet charge will not be reimbursement during training. You need to discuss with your manager once you complete training and join the account, as it will be specific to the account your work for. तो इसका मतलब ये है यार कि ट्रेनिंग के टाइम पे आपको इंटरनेट नहीं मिलेगा। जब आप लोग आ, आ, मतलब ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेंगे, आप जब प्रोजेक्ट में जाएंगे, तो अकाउंट का मतलब यहाँ पे ये होता है प्रोजेक्ट पर्टिकुलर। अभी ये मान के चलिए अकाउंट क्या होता है कि मतलब प्रोजेक्ट एक तरीके से बोल सकते हैं। मैनेजर जब वहाँ से आपको कांटेक्ट होगा वहाँ पे आप लोग तब मैनेजर से पूछ सकते हैं क्या मैं रीइंबर्समेंट कर सकता हूँ इंटरनेट का, तब उस टाइम पे मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं ट्रेनिंग, तो मैं हाईलाइट कर देता हूँ आप सबको पॉइंट। थोड़ा वीडियो लंबा हो रहा है बट कोई बात नहीं यार, सुन लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो आप सबको मैं वीडियो में हाईलाइट कर दे रहा हूँ कि अब जो इलेवन ट्वेल्थ थर्टीन मतलब जिनकी जिनकी इंडक्शन होने वाली है या ज्वाइनिंग हो जाएगी, फिर इसके बाद एक बैच बनेगा, मुझे जो लगता है उसमें दो से ढाई सौ के बीच में बच्चे रहेंगे। जो अभी तक जो काउंट्स निकल के आ रहे हैं, जो स्टैट्स निकल के आ रहे हैं, उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ, थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है सौ पचास इधर उधर। तो मान के चलिए कि इनकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी। ये सबसे अच्छी और गुड न्यूज़ है, मतलब कि जिनकी नहीं हुई फिर भी एटलीस्ट स्टार्ट तो हो गया। तो मेरा मानना है कि अब कुछ लोगों का डाउट्स रहेगा तो हमारी कब होगी यार, थोड़ा आपको थोड़ा सा और पेशेंस रखना पड़ेगा। हो सकता है गुस्सा आए आप सबको इस बात पे, but sorry for that one, but you have to wait, no other option for you. Okay, so मतलब कि अगर आप मान के चलिए इनकी तीन महीने की ट्रेनिंग जो कि मैं ऑलरेडी आप सबको बोल रहा था, तो मुझे लगता है ये बेच करा लेंगे। तो अभी चल रहा है आ, मान के चलिए अप्रैल, अप्रैल मिड से स्टार्ट हो रहा है, मई जाएगा, फिर जून जाएगा, मई जून जुलाई, जुलाई तक मान के चलिए इनका कंप्लीट होगा। तो जून से हो सकता है कुछ अपडेट आप सबको निकल के आए कि नेक्स्ट ऑनबोर्डिंग कितने लोगों की होगी, तो इससे थोड़ा आइडिया लग जाएगा। तो मैं कल लाइव आना चाहता हूँ, अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो कल मैं लाइव आऊँगा। लाइव के लिए अगर आप लोग कमेंट करेंगे तभी आ पाऊँगा, क्योंकि ये कमेंट मतलब लोग नहीं जुड़ते तो क्या फ़ायदा उसका लाइव आने का। सो एटलीस्ट हर बंदे को कमेंट फिफ्टी कमेंट्स आ जाते हैं इस वीडियो में और फिफ्टी प्लस लाइक आ जाते हैं, तो मैं समझ लूँगा कि हाँ मुझे आना चाहिए लाइव, क्योंकि उसके अलावा आने का कोई फ़ायदा नहीं है। सो आई होप मैंने थोड़ा लेंदी वीडियो कर रखा है, बट सॉरी मुझे जो सारी डिटेल्स प्रोवाइड करनी थी वो मैं आप सबको प्रोवाइड कर रहा हूँ। बस लास्ट में एक रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे दो सौ और टू हंड्रेड आवर्स और बचे हुए हैं, मतलब वॉच टाइम कंप्लीट होने के लिए यूट्यूब के लिए। सो आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा देख लीजिए एक दो दिन में, जिससे मोनेटाइज हो जाए और थोड़ा मुझे हेल्प मिल जाए। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।